Hello everyone, I am Priyanka Gaur, welcome back to my channel LearningWithPace. देखो, मैं हमेशा छोटे-छोटे बीच में क्लिप्स लेके आती हूँ, वो इसीलिए ताकि जो छोटे से बेसिक कॉन्सेप्ट है ना आपके, वो क्लियर होने बहुत ज़रूरी हैं। ठीक है, तो एक मीड की थ्योरी में, मीड की थ्योरी में आपने पढ़ा होगा आई एंड मी का कॉन्सेप्ट। तो एक बार मैं फटाफट से इस वीडियो में आपको आई एंड मी का कॉन्सेप्ट समझाती हूँ। आई का मतलब मैं, मी का मतलब मुझे। ठीक है, तो एक चीज ध्यान रखना, आई एंड मी से मिलकर बना है सेल्फ। सेल्फ क्या होता है? जो हमारी खुद की आइडेंटिटी होती है, जो हमें दूसरों से अलग बनाती है, हमारी जो खुद की पहचान होती है, जो पहचान हमें दूसरों से अलग दिखाती है। तो ये जो सेल्फ कॉन्सेप्ट का निर्माण है ये होता है आई एंड मी से मिलकर। अब देखो, जो ये आई है ना, मीड कहते हैं कि ये हम एक्चुअल में खुद होते हैं। आई जो है, जो आई का बिहेवियर है वो हमारा खुद का बिहेवियर है, जो कि बिल्कुल अनलर्न्ड होता है। ठीक है, वेयर एज मीड ये कहती हैं कि मी, जो मी का बिहेवियर है, मतलब मुझे, ये जो मी का बिहेवियर है ये सोसाइटी से सीख कर बिहेव करता है। ठीक है, तो मी क्या है, ये लर्न्ड है। ठीक है, तो आपने क्या ध्यान रखना है कि आई जो है वो हम एक्चुअल खुद हैं, जो हमारा खुद का बिहेवियर है, जो अनलर्न्ड है। ठीक है, जिसने अभी तक सोसाइटी से कुछ नहीं सीखा। वेयर एज मी क्या है, मी का बिहेवियर जो है वो सोसाइटी से सीख कर हमने अडेप्ट किया है और ये लर्न्ड है। अब देखो, ये अनलर्न्ड है तो that is why ये सोशलाइज्ड नहीं है। अब कोई भी चीज जो सोशलाइज्ड नहीं होगी उसे हम क्या कहेंगे, अनसोशलाइज्ड। ठीक है, so in the same way me क्या है, ये लर्न्ड है, मतलब इसने सोसाइटी में रहकर बहुत सारी चीजें सीखी हैं, तो ये क्या है, ये सोशलाइज्ड है। अच्छा, इसके अलावा एक डिफरेंस आपको ये ध्यान रखना है कि जो आई है इसे ये पता है, इसे ये नहीं पता कि सोसाइटी में कैसे रहना है, तो इसका जो एटीट्यूड है डू नॉट केयर या फिर what ever वाला एटीट्यूड होता है। ठीक है, हम ऐसे सोचते हैं हमें क्या फर्क पड़ता है, what ever, मैं क्यों इतना सोचूं किसी के बारे में, तो ये क्या है, ये आई है। लेकिन मी क्या है, मी का बिहेवियर जो है ये सोसाइटी के नॉर्म्स के अकॉर्डिंग एंड सोसाइटी के रूल्स एंड रेगुलेशंस के अकॉर्डिंग बिहेव करता है।
जैसे कि कहीं पर कुछ सड़क पर रुपए पड़े हुए मिले तो आई कहेगा उठा ले भाई, काम आ जाएंगे, लेकिन मी कहेगा चोरी करना पाप है। क्यों? और ये जो चोरी है, ये जो चोरी करना पाप है, ये जो चीज़ है, ये हमने कहाँ से सीखी? सोसाइटी से सीखी, ठीक है। तो ध्यान रखना आप I and Me, इनका डिफरेंस सिर्फ इतना ही है, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना। और एक चीज़ ये ध्यान रखना कि जो मी है ना, ये आई को हमेशा कंट्रोल करता है, इट कंट्रोल्स आई, ठीक है। इसके अलावा मीड का ये भी कहना है कि भले ही मी आई को कंट्रोल करता है, बट दैट डजेंट मीन कि मी हर टाइम पॉजिटिव होगा। तो आई नेगेटिव भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है। In the same way me negative भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, सिंपल, ठीक है। अब इससे नेक्स्ट वाला जो क्लिप आएगी उसमें मैं आपको जनरलाइज्ड एंड सिग्निफिकेंट अदर्स, इन दोनों का डिफरेंस बताऊंगी। तो पहले I and Me का डिफरेंस जानना जरूरी था, अब जनरलाइज्ड एंड सिग्निफिकेंट अदर्स का हम डिफरेंस देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप मेरे साथ Instagram पर जुड़ सकते हो, Instagram की जो आईडी है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। This side Priyanka Gaur, I wish you all the best, keep learning, thank you so much for watching this video, thank you.